बाग लगाने की सबसे आसान और लोकप्रिय विधि है वर्गाकार विधि। इसमें पंक्ति से पंक्ति व पौध से पौध की दूरी बराबर रखी जाती है।
वर्गाकार विधि से जो पौधा लगाने की तरीका है उसके बारे में हम लोग विचार विमर्श करेंगे। तो अभी <clears throat> हम लोग बेस लाइन तैयार कर लिए हैं एक साइड का। अब हमको ये ध्यान देना है कि हमारा जो फील्ड शुरू होता है और जो बंड है, बंड मतलब आल जो हम लोग किसानी भाषा में बोलते हैं, आल से उतना दूरी पर हमारा बेस लाइन होना चाहिए जितना प्लांटिंग डिस्टेंस या पौधे से पौधे की दूरी या कतार से कतार की दूरी रखेंगे, जस्ट उसका आधा होता है, ताकि हमारा पौधा भविष्य में बढ़ने के बाद कैनोपी जो है हमारे आल या बंड से बाहर नहीं जाए और दूसरे के खेतों में ना क्रॉस करे। इसलिए हम लोग आम का जो ट्रेडिशनल वैरायटीज है उसमें पौधे से पौधे की दूरी 10 मीटर रखते हैं और कतार से कतार की भी दूरी 10 मीटर रखते हैं। इस तरह से एक हेक्टेयर में हम कैलकुलेट करते हैं तो लगभग 100 पौधा आ जाता है। आइए देखिए, हम लोग एक तरह का बेस लाइन तैयार कर लिए हैं। अब दूसरे साइड का बेस लाइन तैयार करेंगे। इसमें हम लोग राइट एंगल बनाते हैं। ये 90 डिग्री सेंटीग्रेड का होता है, 90 डिग्री का होता है। तो किस तरह से बनाते हैं ये हम लोग अभी आपको बताते हैं। देखिए, अब जो है हमारा बेस लाइन तैयार हो गया। एक बेस लाइन जिस पर कि हम चार मीटर पर खूंटी लगाए हैं और दूसरा बेस लाइन जिस पर हम लोग तीन मीटर के दूरी पर खूंटी लगाए हैं। और जब इस खूंटी से जो चार मीटर पर है और वो तीन मीटर पर जो अवस्थित है खूंटी, इसकी जब दूरी लेते हैं तो ये कम से कम पाँच मीटर होना चाहिए, एग्जैक्ट पाँच मीटर होना चाहिए। इसके लिए हम लोग थोड़ा सा ये लाइन को अलाइनमेंट में लाने के लिए आगे पीछे करके एडजस्ट करते हैं और पक्का पाँच मीटर पर आना चाहिए। अगर ये पाँच मीटर पर डायगोनल लेंथ आ जाता है, ये हम समझ जाएँगे कि ये हमारा जो है लेआउट सिर्फ दोनों साइड का लाइन जो है 90 डिग्री पर है और 90 डिग्री पर जब हो गया तो ये सही माना जाएगा।